नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। दुनिया भर में वैश्विक महामारी कोरोना वायरस का प्रकोप जारी है। देश में कोरोना संकट के बीच बर्ड फ्लू के नए खतरे ने दस्तक दे दी है। Rajasthan और Madhya Pradesh के बाद अब हिमाचल में हजार से अधिक पक्षियों की मौत हो गई है। चिंता की बात यह है कि यह अब और तेज गति से फैलने लगा है। मृतक परिंदों के सैंपल लेकर Madhya Pradesh के भोपाल की एक प्रयोगशाला में भेज दिए गए हैं। Rajasthan में कौवों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। Rajasthan के झालावाड़ में भी बर्ड फ्लू ने दस्तक दी है। मंदिर परिसर में 25 दिसंबर को अचानक कौवों की असामान्य मौत होने लगी। बालाजी मंदिर परिसर में बर्ड फ्लू से कई कौवों की मौत हो गई। जांच में कौवों ने एवियन इन्फ्लुएंजा की पुष्टि हुई है। प्रदेश के जोधपुर, झालावाड़ और बारां में एक सप्ताह के अंदर ही दो सौ पचानवे कौवों की मौत हो चुकी है। मौतों का यह सिलसिला लगातार जारी है। बारां जिले के माथना और सारथल में भी उनचास कौवों की मौत हो गई है। इसके अलावा झालावाड़ में 16, पनवाड़ में 10, सुनेल में 8 और जोधपुर में 2 कौवों की मौत हो गई है। वन संरक्षक दीपक गुप्ता ने मौके पर पहुंचकर जायजा लिया। मौके पर सैंतालीस कौवे, एक एक किंगफिशर व मेघपाई चिड़िया भी मृत मिली है। प्रभावित इलाके में जीरो मोबिलिटी लागू कर सभी पोल्ट्री फार्म्स में जांच के निर्देश दे दिए गए हैं। एक स्पेशल टीम का भी गठन किया गया है। झालावाड़ में रेडी के आसपास एवियन फ्लू के कारण बड़ी संख्या में कौवों की मौत हो गई है। नमूने और जांच के लिए नमूने और जांच के लिए एक रैपिड रिस्पांस टीम का गठन किया गया है। झालावाड़ प्रशासन ने क्षेत्र में पोल्ट्री फार्म और पोल्ट्री की दुकानों से एकत्र किए जाने वाले नमूने जांच के लिए भेज दिए हैं। इस स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। जुड़े रहिए NewzWorld India के साथ। अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।